Hi guys, welcome back again my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं PRIYANKA और priyankabeauty's में आपका स्वागत है। तो गाइस आज का जो वीडियो है वो है मास्क से रिलेटेड। अभी वैसे भी कोरोना वगैरह काफ़ी ज़्यादा ही फैलता जा रहा है, तो अभी मैंने एक एन नाइन्टी फाइव मास्क मंगवाया है जो कि मैंने मंगवाया है फ़्लिपकार्ट से और ये मैंने सेल में मंगवाया है। तो मैं, मुझे लगा कि इसको मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और गाइस अभी सेल के टाइम पे ना मास्क वगैरह काफ़ी अच्छी रीजनेबल प्राइस वगैरह में मिल रहे थे, तो मैंने भी ये एक ऑर्डर किया था। तो ये आप देख सकते हो, ये इस पर पूरा लिखा हुआ भी है एन नाइन्टी फाइव जो पैकेट वगैरह है इस पर भी। और ये कलर वगैरह इसमें और भी अवेलेबल थे, जो भी आप लोगों को पसंद है उस हिसाब से आप कलर वगैरह भी मंगवा सकते हैं। लेकिन मुझे ब्लैक ठीक लगा तो मैंने यही मंगवाया है। एंड गाइस ये जिस ब्रांड का है वो कोई इतना ज़्यादा खास ब्रांड है नहीं कि ऐसे ही, मतलब नाम पता नहीं, कुछ याद मुझे नहीं आ रहा है, लेकिन सिंथेटिक्स करके कुछ था। और ये गाइस अभी ना मुझे सेल के टाइम पे I think ये लगभग एक सौ दस रुपये के आसपास मुझे मिल गया था, तो मैंने इसको मंगवाया है। और एन नाइन्टी फाइव वैसे भी काफ़ी महंगे आ रहे थे, तो मैंने ये सिंगल ही ऑर्डर किया था। और मैंने कई और भी मास्क वगैरह देखे थे, लेकिन उनके रिव्यू वगैरह इतने अच्छे नहीं थे, तो फिर मैंने ये वाला ही ऑर्डर किया था और इसकी रिव्यू काफ़ी अच्छे थे वहाँ पे। तो ये ना जैसे पैक ऑफ टू भी है, पैक ऑफ थ्री, आप जितने मंगवाना चाहते हो, लेकिन मैंने पैक ऑफ वन मंगवा के ही कि मैं देखती हूँ कैसा मुझे रिसीव होता है।
तो गाइस अगर
अगर आप लोग भी मंगवाने की सोच रहे हैं तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ जाके इसको ज़रूर देख सकते हो, क्योंकि इसकी रिव्यू वगैरह भी काफ़ी अच्छे थे। और ये आप देख भी सकते हो गाइज, ये अंदर और बाहर दोनों तरफ से एन नाइन्टी फाइव इसमें दिया भी गया है और काफ़ी अच्छा है। इसका मटेरियल वगैरह जो है मुझे अच्छा लगा है। और एक और बात की मतलब ये फेस को जैसे नोज़ वगैरह को अच्छे से कवर करता है। एंड गाइस इसका जो मटेरियल वगैरह है वो नॉन, जो बाहर का मटेरियल है इसका वो है नॉन वोवन, और इसको आप वॉश वगैरह भी कर सकते हो, लेकिन वॉश जैसे आप हाथ से ज़्यादा रगड़ वगैरह नहीं सकते हो, ना ब्रश इस पर लगा सकते हो। बस इसको थोड़ा जैसे गर्म पानी हो उसमें डिप करके रख देना है आपको लगभग बीस से तीस मिनट, और फिर ये इसको आप बस ऐसे कैसे सुखा सकते हो। तो ये चीज़ इसमें वहाँ पे मेंशन की गई थी, इसको वॉश करने का जो तरीका है, तो आप लोग भी ऐसे इसको वॉश करके और वापस से इसको रीयूज़ कर सकते हो। एंड ये डस्ट फ्री है, पॉल्यूशन फ्री है। काफ़ी अच्छी चीज़ मुझे ये इसकी लगी है कि जो इसमें डोरी दी गई है वो काफ़ी बड़ी है, जिसमें कि आप जैसे पूरा इसको पूरा हेड से ऐसे टाइप कर सकते हो और आपको जितना साइज़ रखना है वो कम ज़्यादा भी इसमें हो सकता है। जिसके लिए प्लास्टिक की इसमें ये नोब टाइप में दी गई है जो कि काफ़ी अच्छी है। और ऐसा नहीं है कि मतलब ये जैसे लगाने पे तुरंत ढीला या फिर ऐसा भी नहीं है, फिक्स अच्छे से हो जाता है ये मास्क वगैरह लगाने के बाद। जैसे जितना आप फिक्स इसको करना चाहते हो उतना ही आसानी से हो जाता है। एंड इसमें जो ये डोरी दी गई है पूरी इलास्टिकेटेड है, पूरी इलास्टिक की है, तो ऐसा नहीं है कि आपको छोटी या फिर थोड़ी बड़ी हो जा रही है या छोटी हो जाए, बड़ी तो हो जाएगी लेकिन ये छोटी नहीं रहेगी। और ये देखो आपके जैसे सिर के हिसाब से थोड़ी बड़ी भी हो जाएगी। तो ये चीज़ भी मुझे इसकी काफ़ी अच्छी लगी थी। और वैसे भी अभी ऐसा टाइम है कि आप जैसे जो नॉर्मल मास्क वगैरह लगाते हो उससे ज़्यादा अच्छा है कि थोड़े से भले पैसे लग जाए, लेकिन आप एन नाइन्टी फाइव ही यूज़ करें और ये काफ़ी अच्छा भी है। और इसको ऐसा नहीं है कि आप एक बार यूज़ करेंगे फिर ये आप इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे, ये बिल्कुल आप इसको दोबारा से यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अच्छा है कि ये रीयूज़ भी हो जाता है। इसको वॉश करो, लेकिन आपको इसको अगर वॉश करोगे तो आपको गर्म पानी में ही इसको वॉश करना है, नॉर्मल पानी में नहीं, जिससे कि इसमें जो भी बैक्टीरिया वगैरह लगे हुए हो वो तुरंत गर्म पानी से निकल जाए। तो, तो अगर आप इसे लेना चाहते हो तो इसका लिंक मैं डाल दूँगी। और इसमें शायद एक दो कलर और भी है, एक वाइट कलर है और एक ग्रे कलर है जिसका तो मैंने यहाँ पे फ़ोटो भी डाला है, और भी इसमें एक दो कलर और है, वो आप साइट पे जाके देख सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं गाइस, ये जो नॉर्मल मास्क होते हैं ये आपको बाज़ार में कहीं भी दस या बीस रुपये में मिल जाएंगे, लेकिन ये उतने अच्छे नहीं होते हैं। मैं भी ये लोकल मार्केट से लेके आई हूँ, लेकिन ये मैं जैसे कहीं बाहर जाती हूँ तो यूज़ नहीं करती हूँ, मैं घर में ही इनको यूज़ वगैरह करती हूँ।
और एक
और चीज़ की आप इनको ना घर में भी बना सकते हो, अगर आपको थोड़ी बहुत भी स्टिचिंग वगैरह आती है तो आप इनको आसानी से आप देख सकते हो। ये जो मास्क बनाया गया है इसमें कितने कपड़े वगैरह जोड़े गए हैं और इसको आसानी से आप मतलब ऐसे देख के भी आप इसको आसानी से बना सकते हो घर पे। और जो इसमें ये आ, मतलब इलास्टिक दी गई है ये भी इतनी ज़्यादा नहीं है। हो सकता है कभी किसी को ये थोड़ा अगर फेस ज़्यादा बड़ा है तो ये टाइट भी हो जाए, और जैसे अगर आप बच्चों वगैरह को लगाना चाहे तो ये थोड़ा लूज भी उनको रह सकता है, तो इसलिए भी ये मा, मास्क मुझे ठीक नहीं लगा है। लेकिन फिर भी अगर आप लोग इसको यूज़ करते हो तो आप इसको डेली वॉश करें, और आप एक के ऊपर एक दो मास्क तो आप डेफिनेटली इनको यूज़ करें करें, क्योंकि इनमें जो डस्ट वगैरह है वो ये डस्ट फ्री वगैरह नहीं होते, इनमें आसानी से डस्ट वगैरह पोल्यूशन वगैरह आसानी से चले जाते हैं।
और ये
ये वाला जो थर्ड मास्क है ये भी सेम वैसा ही है, इसमें जो मटेरियल वगैरह यूज़ किया गया है वो आ, मतलब फ्रंट में तो इनमें ना कोई सा भी मटेरियल यूज़ कर लेते हैं, जैसे ये वाला कॉटन का है, उससे पहले जो था वो चंदेरी टाइप का मटेरियल था, एंड अंदर में जो दिया गया होता है वो कॉटन का होता है, लेकिन बिल्कुल लाइट जो कपड़ा होता है वो वाला इसमें अंदर में दिया गया है। तो ये बाहर के लिए तो ज़्यादा सेफ़ नहीं है। हाँ, इनको आप घर में डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो, या फिर जैसे अगर आप कभी सफाई वगैरह भी करते हो, आपको डस्ट वगैरह से प्रॉब्लम है, तो उस हिसाब से भी आप इसको डेफिनेटली इन मास्क को यूज़ में ले सकते हो। तो उस चीज़ के लिए, घर के लिए मतलब सेफ़ है। बाकी तो मुझे ये चीज़ ज़्यादा सेफ़ नहीं लगती है। और हाँ, ये रीयूज आप कर सकते हो इनको इनको जैसे हल्का सा भी गंदा हुआ और आप इनको वॉश करके वापस ही रीयूज कर सकते हो। आप इनको हैंड वॉश भी कर सकते हो, आप इनको ब्रश से भी हल्का सा अगर साफ़ करना चाहो तो ब्रश से भी कर सकते हो। बाकी इनमें ऐसा कुछ होता नहीं है कि कुछ ख़राब हो जाएगा या फिर ऐसा। एन नाइन्टी फाइव में इनके बजाय ये था कि आप उनको ब्रश वगैरह नहीं लगा सकते हो, ना ही हाथ से अच्छे से थोड़ा थोड़ा उनको रब करके हाथों से ही धो सकते हो, बाकी उनको ऐसे ब्रश वगैरह से नहीं साफ़ कर सकते हो। तो ये चीज़ है, नॉर्मल मास्क से ज़्यादा अच्छा है कि आप पैसे भले थोड़े ज़्यादा लग जाए, लेकिन एन नाइन्टी फाइव मास्क ही ले, क्योंकि उनमें सेफ्टी वगैरह ज़्यादा है और अच्छे भी है मास्क। और फ़र्क तो आप लोग दोनों में देख ही चुके हो, ये जो मास्क होते हैं ये नॉर्मल कपड़े के बने हुए होते हैं और इनमें जो एयर वगैरह होती है वो आसानी से डस्ट वगैरह आसानी से चली जाती है। और ये एन नाइन्टी फाइव जो मास्क होता है वो एयर फ्री, पोल्यूशन फ्री काफ़ी अच्छा भी मास्क होता है, तो आप डेफिनेटली इसको ले सकते हो। और मैंने अभी सेल के टाइम पे ही इसको परचेज किया है, तो मुझे इस पर काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी मिल गया था, वरना तो ये लगभग डेढ़ सौ या दो सौ के ऊपर ही मिलता है ऑनलाइन तो। लेकिन अगर आप लोकल स्टोर से या फिर किसी मेडिकल शॉप पे भी अगर एन नाइन्टी फाइव मास्क मिलता है तो आप डेफिनेटली वहाँ एक बार ट्राई कर सकते हैं। I hope कि वहाँ पे थोड़ा ये कम प्राइस में मिल जाए, नहीं तो आप जैसे अमेजन, फ्लिपकार्ट किसी भी ऑनलाइन साइट से आप ले सकते हो, जहाँ से भी आपको परचेज करना हो और आपको जिस भी साइट पे ट्रस्ट हो वहाँ से आप इसको ले सकते हो। और अब बात करते हैं गाइज, ये जो hair band है इनकी, ये मैंने गाइज लिए थे लोकल मार्केट से। मैं काफ़ी टाइम से अभी ये ना चल भी रहे थे hairband, और जैसे अगर आप ponytail वगैरह बनाते हो, खुले बाल रखते हो, तो उस हिसाब से भी मुझे अच्छा लगा था ये hairband, और ये मुझे काफ़ी दिनों से चाहिए था। ये अगर आप ऑनलाइन लेते हो तो ये बहुत ज़्यादा प्राइस का मिलता है, लेकिन ये मैंने लोकल मार्केट से लिया था और ओनली ये मुझे I think शायद तीस रुपये में मिल गया था। तो ये था गाइस फर्स्ट वाला, और सिर्फ ये वाला मैंने एक ही लिया था और एक लिया था गाइस ये ये इसका मैंने एक पूरा पैकेट लिया है जिसमें कि चार आते हैं, पूरे एक सेट में चार आते हैं। और ये I think मुझे मिला था, I think ये बीस रुपये का शायद पूरा सेट मुझे मिल गया था। कंफर्म प्राइस मुझे याद नहीं है, ये भी मैंने लोकल मार्केट से ही लिया था। तो ये था, ये ऑनलाइन भी मिलते हैं, लेकिन ऑनलाइन इनकी थोड़ी रेंज ज़्यादा थी। जो भी इनकी जो ऑनलाइन की लिंक है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी, आप वहाँ जाके इनको एक बार ज़रूर से देख लीजिएगा। गाइज इन सभी प्रोडक्ट में से जो भी प्रोडक्ट आपको पसंद आया हो, मैं वैसे सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, लेकिन आपको जो भी प्रोडक्ट पसंद हो उसकी लिंक के नीचे आप क्लिक करके जाओगे तो डायरेक्ट साइट पे पहुंच जाओगे और आप वहां जाके देख सकते हो। आपको जो भी प्रोडक्ट पसंद आए उसके बारे में वहाँ पे देख भी सकते हो। तो ये था गाइज़ मेरा आज का वीडियो। आई होप कि ये चीज़ आप लोगों को पसंद आई हो और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके ज़रूर बताएं और शेयर अपने जो भी कॉन्टेक्ट लिस्ट वगैरह में है उनको सबको ज़रूर शेयर करें ताकि जो भी लोग इनको परचेज़ करना चाहे वो डेफिनेटली कर सके अभी सेल के टाइम। एंड प्लीज़ अगर आप चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, उसकी साइड में जो बेल आइकन वाला बटन दिया हुआ होता है उस पर भी ज़रूर से क्लिक करें ताकि मेरे और भी आने वाली रिव्यू वीडियो जो भी हो वो सबसे पहले आप लोगों को मिले और जो भी प्रोडक्ट आप लोग परचेज करना चाहे वो सबसे पहले आप लोग कर सके। और गाइज़ मैं इसी टाइप के ऑनलाइन ऑफलाइन वीडियो बनाती रहती हूँ जिससे कि आप लोगों की शॉपिंग करने में थोड़ी हेल्प हो सके। And thank you for watching my videos. Till then bye guys.